क्या आपके साथ ऐसी सिचुएशन कभी हुई है कि विद टाइम कोई चीज़ आपकी फेवरेट बन जाती हो? आपके डैड की गिफ्ट की हुई वो घड़ी जो आप चाहते हो हमेशा आपके साथ रहे, या आपकी कोई फेवरेट शर्ट जो जॉब इंटरव्यूज़ में और डेट पे आपके लिए लकी साबित हुई हो, ऐसी चीज़ें आप हमेशा अपने साथ रखना चाहते हो ना? ऐसा ही कुछ हमारे एक कस्टमर के साथ हुआ है। आज हम आपको दिखाने वाले हैं ये गाड़ी जो एक्सीडेंट होने के बाद भी कस्टमर स्क्रैप नहीं कर पाए। रिपेयर करना पॉसिबल है उसको बिना पार्ट चेंज किए? उससे अच्छा नई छत मंगा लेते थे अपन, नई छत और पिलर ले लेते थे।
तो काम थोड़ा और बढ़ेगा गाड़ी में, पूरी बॉडी हम एक साथ चेंज नहीं कर रहे, बिट्स एंड पीस में होगा, बट देखते हैं, उसका अपना मज़ा आएगा।
ये क्या है अपने पास? एक के बाद एक।
बचा क्या है उसमें? एक भाई छत की हालत देख भाई, मुश्किल होने वाली है, पर इसको एक्सेल गया है, फ्रंट फ्रेम पूरा गया है। इंश्योरेंस में एक्चुअली कस्टमर को टोटल लॉस में डालने को बोला गया गाड़ी, बट I think उनकी फैमिली की पहली गाड़ी है, बहुत अटैचमेंट है गाड़ी से, इसके लिए वो बनाना चाहते हैं।
ये कौन आया?
मच्छर, एक्चुअली मच्छर के जैसी आवाज़ है ना।
<laughs> हाँ। <laughs>
Welcome to brotomotive, मैं हूं आपका होस्ट परीक्षित और आज का वीडियो होने वाला है इस honda amaze का। सो ये गाड़ी एक major accident में थी, गाड़ी टॉपल हो गई थी और ये जो सारा डैमेज आप देख रहे हैं वो इसलिए है क्योंकि गाड़ी पूरी रोल ओवर हो चुकी थी। गाड़ी जब होंडा में गई तो कस्टमर ने एक एस्टिमेट निकाला कि इसे रिस्टोर करने का क्या खर्चा आएगा। इंश्योरेंस कंपनी ने बोला कि गाड़ी को टोटल लॉस में डाल देते हैं, पर क्योंकि ये गाड़ी हमारे कस्टमर की फैमिली की पहली गाड़ी है तो वो चाहते हैं इस गाड़ी को प्रॉपरली बनाया जाए। उन्होंने बोला जो भी खर्चा इस पर आता है आप कीजिए और गाड़ी को पहले जैसे पूरा रिस्टोर कीजिए। सो बाहर से तो डैमेज दिख ही रहा है, पर प्रॉपरली जज करने के लिए हम गाड़ी को अभी टू पोस्ट लिफ्ट पर चढ़ाने वाले हैं और उसके बाद हमें और अच्छा आइडिया आ जाएगा कि क्या क्या काम गाड़ी पर करने की ज़रूरत है। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। राज, गाड़ी को लिफ्ट पे चढ़ाते।
गाड़ी का व्हील पूरा ख़त्म हो चुका है, तो अभी देखते हैं राज गाड़ी पीछे ले भी पाएगा या नहीं। गाड़ी रिम पे चलने वाली है। राज गाड़ी चलेगी? जाइए जाइए। आ दुख हो रहा है देख के। गया वो, टूट गया वो। नहीं टूटा नहीं, फ्लोर तोड़ दिया। ए टोक्यो ड्रिफ्ट नहीं होगी, रुक जा। ए इधर से लेना पड़ेगा, नहीं होगी वो, वैसे इधर से ऐसे घुमाना पड़ेगा। आओ बाहुबली, आराम से आराम से, रो वापस पलटी नहीं करनी, रुक जा, फ्लोर टूट रहा है। वेस्टर्न कंट्रीज में क्या होता है ना, अगर आपका कोई भी ऐसा इंडिपेंडेंट गैरेज है तो कोई भी ब्रांड का कार मेकर आपको अपनी गाड़ी के स्पेयर पार्ट अवेलेबल कर देता है। There is a free for all market, कोई ऐसा मोनोपोली सिस्टम नहीं है। पर इंडिया में ऐसा मार्केट है ना, अगर आपकी गाड़ी महिंद्रा, टाटा, मारुति या होंडा है या इवन BMW की है, ये कंपनीज अपनी गाड़ी के स्पेयर पार्ट्स गैरेजेस को अवेलेबल करा देती हैं। That means अगर मेरे पास आपकी कोई गाड़ी आई है जो कि मारुति या हुंडई की है, तो ये कंपनीज हमको डायरेक्टली ओरिजिनल स्पेयर पार्ट्स दे देंगी। बट बात जब आती है फोक्सवैगन, ऑडी, होंडा और टोयोटा की, तो ये कंपनीज अपना एक मोनोपोली सिस्टम बना के बैठी हैं इंडिया में। ये बाहर वाले गैरेजेस को स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल नहीं करती हैं। मैं ऐसा मानता हूँ कि सबसे बड़ा रीज़न ये इसलिए है कि ये चाहती हैं कि जो भी गाड़ियाँ इनकी बिक रही हैं वो वापस इन्हीं के पास सर्विस के लिए आएँ, और अगर उनका भी कभी एक्सीडेंट होता है तो यही वो रिपेयर्स करें। मैं मानता हूँ ये पूरा सिस्टम बहुत गलत है, क्योंकि मार्केट फ्री फॉर ऑल होना चाहिए। एज अ कस्टमर आपका राइट होना चाहिए आप किसी से भी अपनी गाड़ी का काम कराएं। ऑथराइज सर्विस सेंटर भी क्या है ना, एक फ्रेंचाइज है। किसी किसी सर्विस सेंटर पे आपको बहुत अच्छी सर्विस मिलेगी और कोई कोई सर्विस सेंटर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट ड्रिवन है। तो हमने कस्टमर को बताया कि इतने मेजर होंडा के स्पेयर पार्ट्स हमारे लिए अरेंज करना पॉसिबल नहीं होगा, बात अगर होती है हेडलाइट, टेल लाइट्स, बम्पर्स की तो वो इजीली मिल जाते हैं, पर गाड़ी का छत, पिलर्स, क्वार्टर पैनल और दरवाजे ये सब अरेंज करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि होंडा ये पार्ट्स हमें सप्लाई नहीं करेगा। तो कस्टमर ने मुझे बोला कि आप बस गाड़ी बनाओ, स्पेयर पार्ट्स का टेंशन पूरा मैं लूँगा, चाहे उसमें नए स्पेयर पार्ट लगे या यूज स्पेयर पार्ट, पूरा अरेंजमेंट मैं करके आपको दूंगा। पहले हमने सोचा था इस गाड़ी में हमें प्रीटी मच पूरा बॉडी शेल लगेगा क्योंकि गाड़ी का फ्रंट भी डैमेज था और गाड़ी का छत भी डैमेज था और गाड़ी का रियर डिक्की साइड भी डैमेज था। बट जब हमने गाड़ी को अच्छे से इंस्पेक्ट किया तो we realise कि अगर गाड़ी का छत भी हमें मिल गया और इवन अगर टेलगेट सेक्शन भी हमें मिल गया तो गाड़ी को हम अच्छे से बना पाएंगे। कस्टमर को भी वही प्रॉब्लम हुआ, होंडा वाले उनको स्पेयर पार्ट्स देने के लिए मना कर दिए थे, तो उन्होंने बोला मैं गाड़ी का एक यूज्ड बॉडी अरेंज कर देता हूं जहां पर आप गाड़ी का रूफ निकाल सको और गाड़ी का जो है टेलगेट सेक्शन पूरा निकाल सको। वैसे तो यूज्ड स्पेयर पार्ट गाड़ी के हम भी अरेंज कर सकते हैं, बट क्या होता है ना, ऐसे मार्केट में हमेशा अच्छी क्वालिटी के स्पेयर मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। बट जब कस्टमर ने हमें बोला कि मैं सारा अरेंजमेंट करूंगा, हमें लगा कि पार्ट्स का क्वालिटी हमें डिसेंट मिल जाएगा। मैं ये बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि हमें जो Vehicle आने वाली है वो भी एक एक्सीडेंटल Vehicle आने वाली है और यहाँ पर हमारे लिए प्रॉब्लम जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला था।
फटी हुई है पूरी इधर से, आगे का फ्रंट एंड तो पूरा खत्म लग रहा है।
साइड बाजू अच्छे से देख। ये फ्लोरिंग रस्टिंग है सर, फ्लोरिंग रस्टिंग है।
हाँ,
इधर थोड़ी चलने वाले, पूरा फ्रेम बेंड है ये तो खराब हो जाए फिर तो आगे का फुल फुल काम करना पड़ेगा पेंटर लोग को।
इससे अच्छा तो उसके अभी के डोर है।
नहीं, एमएस के डोर अच्छे है पीछे के, फ्रेम आउट है ना, पर ये तो इतना डैमेज तो नहीं है ना इसे।
amaze का कुछ भी काम का नहीं है ये डोर, वो डोर, बॉनेट देखे।
नहीं और भी देखा बना के देखो, आपको दिखाता हूँ मैं। ये अच्छा दिखने के लिए अच्छा है, जैसे डाल डाल के बनाया हुआ है ये इसका जो आकार है ये वैसा नहीं आएगा अभी, इसमें रिंकल आ गया, ऑफ हो गया, इधर से पूरा ऑफ हो गया।
हाँ समझ गया, शेप ऑफ है उसका पूरा, अलाइनमेंट पूरी गलत जाएगी उसकी।
हाँ।
क्या ये गंद पकड़ा है इसने?
बॉडी हाफ हाफ यूज होगी amaze की, आगे पूरा फ्रंट एंड खत्म है।
इससे अच्छा तो साला अपना मुंबई वाला डील था यार। इससे अच्छा नई छत मंगा लेते थे अपन, नई छत और पिलर ले लेते थे।
दरवाजा बंद कर।
कस्टमर ने एक स्क्रैप वेंडर से बात करके गाड़ी की बॉडी पूरी अरेंज कर ली और यहीं पे जो है ना थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। हम जब गाड़ी के सेकेंड हैंड पार्ट्स अरेंज करते हैं ना तो हम बहुत ज़्यादा उसको स्क्रूटनाइज करते हैं, हम पार्ट्स अच्छे से चेक करते हैं, कहीं वो पार्ट्स एक्सीडेंटल नहीं होने चाहिए या बियॉन्ड रिपेयर डैमेज नहीं होने चाहिए, बहुत हेवीली रस्टेड नहीं होने चाहिए। यहाँ पर जो बॉडी हमें मिली ना वो बॉटम से पूरी रस्टेड थी और कस्टमर की गाड़ी की जो ओरिजिनल बॉडी थी ना वो टॉप हाफ पूरा गया हुआ था। तो अब हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पर ऐसा क्रिएट हो गया कि बॉडी उन्होंने खरीद ली है, अब वो बॉडी रिटर्न होगी नहीं और अब हमें दोनों बॉडीज़ को वेल्ड करके एक बॉडी बनानी पड़ेगी।
पैक जो है वो अंदर फायरवॉल तक गया है, फायरवॉल बेंड हो गई है, तो मतलब वो भी यूज कर नहीं पाऊंगा मैं, सिर्फ दो पिलर और रूफ यूज कर पाऊंगा। अरे माइनर फिर मैं रिपेयर करने से अच्छा है ना मैं नया बॉडी क्यों ना लूँ।
छोड़ना तो सोल्यूशन नहीं है, अभी उसमें से जो यूज़ कर सकते हैं वो तो लेना पड़ेगा। गाड़ी लिफ्ट पे चढ़ी हुई है।
एप्रन भी डैमेज है और यहाँ से दबा हुआ है वो भी कॉर्नर पे फायरवॉल।
रिपेयर करना पॉसिबल है उसको बिना पार्ट चेंज किए।
अभी प्रॉब्लम ये है कि ये
पार्ट बदलना पड़ेगा, साइड बॉडी तो डालना पड़ेगी, साइड बॉडी डालना पड़ेगी।
कितना बढ़ जाता है यार।
ऐसी गाड़ी ऐसी कंडीशन में है, रिप्लेस करना ही नहीं चाहिए।
नहीं, जैसे बॉडी रिप्लेस करना मतलब अगर एक अच्छी बॉडी मिल जाए तो उस पर ज़्यादा काम नहीं है। अगर ऐसे पीसेस पार्ट्स में मिलेगी
एक बात बता, बॉडी कब कचरे में जाती है? अभी उसकी गाड़ी जैसे पलटी खाई, एक साइड पूरा डैमेज हो गया, दूसरा साइड सैल्वेज में आ गया, दरवाजे और फेंडर और एक साइड का एप्रन वगैरह।
जब खराब हो, समझ रहा हूँ मैं। अभी जैसे स्कॉर्पियो में मैं नीट बॉडी मिल गई, अगर वैसे होती तो काम थोड़ा रिड्यूस हो जाता। अभी ऐसे कट एंड कट करके बनाएंगे।
स्कॉर्पियो की बॉडी तो, स्कॉर्पियो की बॉडी क्या, गाड़ी डी रजिस्टर हो गई। अब वो पुरानी गाड़ियों में वैसा मिल सकता है, 4 साल पुरानी गाड़ी में तेरे को डी रजिस्टर्ड गाड़ी तो मिलेगी नहीं, मिलेगी तो ठुकी हुई गाड़ी मिलेगी।
हाँ,
और माइनर इम्पैक्ट जब होता है तब गाड़ी स्क्रैप होती नहीं है, मेजर इम्पैक्ट में ही स्क्रैप होती है। हाँ ठीक है, अगर फ्लड डैमेज्ड है तो हम पूरी बॉडी गाड़ी स्क्रैप में जाती है, वो बॉडी तेरे को क्लीन मिलेगी क्योंकि वो एक्सीडेंटल नहीं है। पर ये तो एक्सीडेंटल ही है ना सारा, ये सारा सब रिपेयर वर्क हुआ हुआ है, सब सड़ा हुआ है, खत्म है ये सारा। मुंबई मार्केट में या बाकी सब मार्केट में हम लोग भी कभी जाते हैं ना तो पार्ट्स वगैरह रीजनेबल प्राइस पे मिल जाते हैं। खाली प्रॉब्लम क्या होता है, ज़्यादा हेडेक लेना पड़ता है। पुणे के वेंडर के थ्रू हम लोग ने मंगाए पार्ट, कमिटमेंट ऐसा था कि क्लीन पार्ट्स अच्छे पार्ट्स मिलेंगे, पर वो हुआ नहीं।
संतोष एक मिनट,
प्लान कुछ ऐसा है कि ये बॉडी शेल हम उतार रहे हैं, कस्टमर से भी बात हो गई, वेंडर से भी बात हो गई है, तो इसमें जो यूजेबल रहेगा वो हम ले लेंगे और जो नहीं होगा उसको स्क्रैप करेंगे। तो काम थोड़ा और बढ़ेगा गाड़ी में क्योंकि पूरी बॉडी हम एक साथ चेंज नहीं कर रहे, बिट्स एंड पीस में होगा। बट देखते हैं, उसका अपना मज़ा आएगा।
एक्सीडेंट हो गया।
एक्सीडेंट हो गया, अटैक।
यहाँ से लेके पीछे तक सारा यूज हो जाएगा, ये वो और रूफ, मतलब अपना जो मेजर कंसर्न है वो गाड़ी का वो सॉल्व हो गया और उसमें हम फिटिंग करके गाड़ी बाहर निकाल सकते हैं, बराबर है ना?
हाँ हाँ, ओके, पता होगा फोटो में झगड़ा हो जाएगा।
है।
यूजुअली जब गाड़ियां बनाई जाती है ना तो दो टाइप की चैसी होती हैं, एक मोनोकॉक चैसी होती है और एक लैडर ऑन फ्रेम चैसी होती है। लैडर ऑन फ्रेम मतलब जब आपने हमारे स्कॉर्पियो के वीडियोस देखे होंगे तो आपने देखा होगा कि जो गाड़ी का बॉडी फ्रेम है उसको हम चैसी से सेपरेट कर सकते हैं। मोनोकॉक चैसी मतलब कंप्लीटली एक चैसी होती है जिसपे सस्पेंशन बैठा होता है, इंजन बैठा होता है और उसको आप सेपरेट नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग हमें वीडियोज़ में कमेंट करते हैं कि क्या ये लीगल है जो काम आप कर रहे हो। So even in this case ये कम्प्लीटली लीगल है, मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि गाड़ी की चैसी हमने कम्प्लीटली रिप्लेस नहीं की है। अगर हम यहाँ पे फुल बॉडी रिप्लेस कर देते ओरिजिनल बॉडी से तब वो इलीगल होता, क्योंकि आपने चैसी नंबर के साथ में पूरी बॉडी रिप्लेस कर दी है। बट हम लोगों ने यहाँ पर गाड़ी का जो है केवल रूफ और उसका डिक्की का सेक्शन हमने इतना ही गाड़ी में रिप्लेस किया है। गाड़ी का जो फ्रंट एंड और जो बॉटम एंड है वो ओरिजिनल है। हमें ये पहले से मालूम था कि गाड़ी का अगर हम सेकेंड हैंड बॉडी भी खरीदते हैं तो हम लोग को पूरी बॉडी बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम लोगों को कुछ पार्ट्स ही लगने वाले हैं। बट फ्रैंकली स्पीकिंग अगर इस गाड़ी का हमें नया रूफ मिल जाता या नया टेलगेट सेक्शन मिल जाता तो ये गाड़ी और बेहतर बन सकती थी। यहाँ पर हमारा काम बहुत ज़्यादा बच जाता, हमारा वेल्डिंग का काम और आसान हो जाता। But getting back to the topic again, कोई कोई कार ब्रांड जो है अपने पार्ट्स आफ्टर मार्केट में अवेलेबल नहीं कराता है, जिसकी वजह से हमारे जैसे लोग जो आपको दिल से अच्छी सर्विस देना चाहते हैं कभी कभी परेशानी में पड़ जाते हैं।
इस पूरे प्रोजेक्ट में जो हमारा सबसे मेन टास्क था वो ये था कि जो अपर बॉडी हम अब गाड़ी पर रिप्लेस कर रहे हैं उसको लोअर बॉडी से ठीक ढंग से अलाइन करना। और मैं मानता हूँ यहाँ पर हमारे डेंटर्स ने बहुत ही अमेजिंग जॉब किया है। इरफान भाई को ऑलमोस्ट 25 साल हो चुके हैं ये काम करते हुए और उनसे अच्छा फिटिंग अलाइनमेंट करने वाला कारीगर मैंने आज तक नहीं देखा है। और आलम भी अपने काम में इतना प्रिसाइज है ना कि छोटे छोटे एरर्स भी है ना जहाँ पर वहाँ पर पकड़ लेता है और पूरी कोशिश करता है कि गाड़ी का जो एंड रिजल्ट है वो बहुत अमेजिंग आए। क्योंकि हम बहुत ज़्यादा अनयूजुअल प्लेसेस पर वेल्डिंग कर रहे थे, रूफ पे एक्चुअली बहुत जगह पे स्पॉट वेल्ड्स आते हैं जहाँ पर रूफ आपको नहीं मिल जाए तो आप डायरेक्टली रिप्लेस कर सकते हो। Same with tailgate section and same with dickey का जो बॉटम सेक्शन है, सिलेक्टिव एरियाज पर स्पॉट रिपेयर्स करने की कंप्लीटली पैनल पर जगह मिलती है। और यहाँ पर we had to make do with what we got. दो अलग बॉडीज को कंबाइन करके हमने एक फिनिश प्रोडक्ट रेडी करना था। और कभी कभी इस केस में हम कस्टमर के सामने झुक जाते हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं बचता। जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था मैंने कस्टमर को तभी बोला था it is much better for you to just scrap the vehicle, आप वही पैसा जो आप मुझे देने वाले हो आप गाड़ी के IDV value में जोड़ दो और आप एक नई amaze ले लो। बट उन्होंने मुझे बहुत बार बोला कि मुझे इसी गाड़ी को अच्छे से बनाना है, मैं नई गाड़ी नहीं लेना चाहता, ये गाड़ी मेरे लिए बहुत क्लोज है, मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं इसी गाड़ी को वापस नई जैसा देखना चाहता हूँ।
तो वेल्डिंग का जितना काम था इरफान भाई ने वो सारा कर दिया है। ये पूरा का पूरा ऊपर का शेल रिप्लेस किया गया है और ये कांच भी बिठाया है जस्ट एडजस्टमेंट समझने के लिए। तो जितना अलाइनमेंट अभी पॉसिबल था वो सब हुआ है। बचा हुआ सेक्शन है पीछे की टेल लाइट और बम्पर लगने का, वो एक बार लग जाएगा तो क्वार्टर पैनल और उस एरिया की पूरी डेंटिंग का काम भी हो जाएगा। और थोड़ा सा काम बचा है आगे के टाई मेंबर का, तो ये टाई मेंबर भी जब हमें मिलेगा ये वेल्डिंग करके इसको भी हम फिनिश कर देंगे।
ये देखो, ये पूरा बॉडी पिलर भरा हुआ है, ये डेंटिंग भी बराबर नहीं हुआ ठीक से, लाइन पूरा चपटा हो गया है। देखो इसको अपन ग्राइंडर से काट देंगे।
देखिए, मैं मानता हूं कि गाड़ी पर बहुत अनयूजुअल एरियाज पे वेल्डिंग का काम हुआ है, बट मैं एक चीज़ की गारंटी आपको दे सकता हूं, इवन दो इस तरीके से हमने पूरा प्रोजेक्ट रेडी किया है, गाड़ी की स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ फिर भी बनी रहती है। ये मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूं कि बहुत लोग सोचते हैं कि गाड़ी में एक बार ऐसा अगर आपने कटवेल्ड का काम कर दिया तो गाड़ी वीक हो जाती है। ये आप रेगुलर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी देखेंगे, अगर आप कोई स्ट्रक्चर भी बना रहे हैं या अगर आप पतरे का भी कोई काम कर रहे हैं या अगर आप लोहे से भी कोई काम कर रहे हैं तो welding is a big part of it. आप कहीं भी वेल्डिंग करेंगे तो that will not create weak spots in a sense कि गाड़ी अगर एक्सीडेंट हुई या पलटी हुई तो दो टुकड़े हो जाएगी, ऐसा कभी भी नहीं होगा। ऐसा एक ही केस में तभी हो सकता है अगर आपने वेल्डिंग ठीक ढंग से नहीं की है। और यहाँ पर हमने ऐसी कोई भी कमी नहीं छोड़ी है। साथ ही साथ हमने रस्ट ऑफ प्राइमर और कैविटी वैक्स का भी पूरा यूज़ किया है ताकि आगे चल के यहाँ पर रस्ट होने का चांसेस जो है वो एकदम मिनिमल हो जाए। आप रस्ट प्रिवेंशन की कभी भी 100% गारंटी नहीं दे सकते हैं। रस्ट कोई भी मेटल को हो सकता है, चाहे वो नया हो या पुराना, बट जब आप अपनी तरफ से अच्छे प्रिकॉशंस लेते हैं तो ये रिस्क जो है वो काफ़ी मिनिमाइज हो जाता है। हमारे डेंटर्स ने अपना काम पूरे शिद्दत से कंप्लीट कर लिया है और अभी गाड़ी जाने वाली है हमारे पेंटर्स की तरफ, और आप उनका भी काम देख के अमेज हो जाओगे। गाड़ी का जो एंड फिनिश आया है ना, मैं खुद पर्सनली इतना खुश हुआ, मैं उन्हें शब्दों में बयान नहीं कर सकता। बात करूं अगर मैं कलर सिलेक्शन की ना, तो जब हम ये amaze पेंट कर रहे थे ना, उससे जस्ट पहले हम लोगों ने एक 2014 मॉडल की सुपर पेंट की थी और स्कॉडा का कैंडी वाइट कलर मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। तो क्योंकि हम पूरी गाड़ी पेंट कर ही रहे थे तो मैंने कस्टमर को रिकमेंड किया कि क्यों ना हम कैंडी वाइट में गाड़ी को पेंट करें। I really felt कि गाड़ी बहुत अच्छी लगेगी और एक्चुअली जब गाड़ी पेंट हो गई ना तो बहुत ही प्यारी लग रही थी।
ये जो गाड़ी पूरी करने की फीलिंग है ना, मैं आप लोगों के साथ बयान नहीं कर सकता। इनफैक्ट जब गाड़ी रेडी हो रही थी ना, मेरे से बिल्कुल रुका नहीं जा रहा था कि कब ये गाड़ी हम प्रॉपरली फिनिश करेंगे और आप लोगों तक इसका वीडियो पहुंचा पाएंगे। फ्रैंकली स्पीकिंग ना, गाड़ी कोई भी बन सकती है, हमारी टीम भी बहुत केपेबल है और इंडिया में इटसेल्फ टैलेंट की कोई कमी नहीं है। बट हम मार वहाँ पर खा जाते हैं जहाँ पर ये कार कंपनीज हम लोग को सपोर्ट नहीं करती इन टर्म्स ऑफ पार्ट्स। ऐसे ही एक केस के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। एक मिस्टर शमशेर कटारिया हैं जिन्होंने ये कार कंपनीज पे केस किया था। I think it was back in 2012 और 2014, जहाँ पर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में ये केस गया था, जहाँ पर ये ऑटोमोबाइल कंपनीज अपनी गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स फ्री मार्केट में अवेलेबल नहीं करा रही थी। मैं मानता हूँ कि ये जो प्रैक्टिसेस है ये बहुत गलत है और हर किसी को मौका मिलना चाहिए अपना काम लोगों तक पहुंचाने का और अपनी कैपेबिलिटीज़ दिखाने का। अगर आप लोग को टाइम मिले ना तो गूगल पे जाके ज़रूर इस केस के बारे में एक बार पढ़िएगा। I am sure it will intrigue you. और एज अ कंज्यूमर ये आपके लिए भी बेनिफिशियल है कि मार्केट में जब ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन होगा और अच्छे सर्विस प्रोवाइडर्स ज़्यादा होंगे ना, तो you will get the best value. पता है आपको एक और बात बताऊं, हम लोग विद टाइम ना और बेटर क्वालिटी के वीडियोस बनाना चाहते हैं। तो हम लोगों ने एक ड्रोन खरीदा था जिसको हमने यूज़ किया स्कॉडा रैपिड में, जो कि हमारी खुद की गाड़ी थी, और इस honda amaze में। आप लोगों ने देखा होगा कि इसमें कुछ फुटेज ड्रोन से शूट किए हुए हैं। 4 दिन के अंदर ना क्या हुआ, वो ड्रोन में प्रैक्टिस करते हुए ना, फ्लाई करते हुए वो ड्रोन पेड़ में घुस गया और वो वहीं ख़त्म हो गया। पर जब अजिंक्य इस पूरे वीडियो की एडिटिंग कर रहा था ना, तो मेरे से रहा नहीं गया बिल्कुल भी, और हमने वही ड्रोन वापस एक और ऑर्डर किया ताकि आगे चल के हम आपको और बेटर शॉट्स दिखा पाएँ। मैं आपको ये सब इसलिए बता रहा हूँ कि ऐसे वीडियोस बनाने में ना हम अपनी पूरी जान लगा देते हैं। अभी कोई कोई वीडियोस जो हैं वो 10-15 दिन में रेडी हो जाते हैं और कोई कोई वीडियोस जो कि अमेज जैसा वीडियो है इसको रेडी करने में 4 से 6 महीने भी लग जाते हैं। लोग चाहते हैं कि हम लोग हर दूसरे तीसरे दिन वीडियोस अपलोड करें, बट जिस तरीके का हमारा लाइन ऑफ वर्क है ना, वैसा पॉसिबल नहीं है। अगर आप लोग को हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं ना, तो the thing where you can really help us is हमारा वीडियो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और हम लोग और थोड़ा सा आगे बढ़ सके और आपके लिए और अच्छा कंटेंट ला सके। इवन जब हमने ये अमेज रिसीव करी थी ना, तो मैं, राघव और अजिंक्य थोड़ा टाइम पास कर रहे थे। आप लोगों ने हमारी स्कॉर्पियो का वीडियो देखा होगा जहाँ पर हमने बॉडी शेल पूरा रिप्लेस किया, तो उसके बॉनेट पर हम लोगों ने लिखा था 23 मई तारीख थी और 4,18,000 हमारे सब्सक्राइबर थे।
यहाँ ना।
कहाँ हूँ, क्या करूँ आके?
हमने लिखा है आज का डेट, इतने सब्सक्राइबर्स है, राघव सर का साइन है।
आप लोगों ने इतना हम लोग को सपोर्ट किया है ना कि ये 6-7 महीने में हम इतना ग्रो किए हैं और इतने लोगों तक हम लोग पहुँचे हैं ना कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। मैं थोड़ा सा सेंटी हो गया। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आप लोगों ने ये वीडियो बहुत एंजॉय किया होगा। मैं आपसे सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अगर आपकी गाड़ी भी ऐसी मिसफॉर्चुनेट एक्सीडेंट में कभी गई है, हम हर गाड़ी ऐसी नहीं बना पाएंगे। I would still advise you कि आप अपने एरिया में किसी सर्विस प्रोवाइडर से ये सब काम करवाएं। अगर हमारे पास टाइम हुआ तो हम डेफिनेटली आपके लिए काम करना चाहेंगे। चलिए अब देखते हैं गाड़ी के फाइनल शॉट्स, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो do subscribe to this channel. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for tuning in to Brotomotive.
मतलब लगा नहीं था कि इतनी अच्छी होगी करके, क्योंकि इसका हालत पहले जितना मतलब ख़राब था ना कि कोई भी नहीं बोल रहा था कि ठीक होगा ये वो सब, बट टाइम लगा पर बहुत अच्छा हुआ, अनबिलीवेबल, बहुत बहुत अच्छा।
Thank you sir.
मैं आपको दिखाना चाहता हूँ गाड़ी कंप्लीट करने के बाद अलाइनमेंट गाड़ी का कैसा हुआ है। जो बॉनेट के धार हैं या चाहे जो दरवाजे की दोनों की आपस में सेटिंग है, और उसके अलावा ये गैप्स हैं, पीछे के दरवाजे का गैप है, डिक्की के दोनों तरफ के गैप्स है, टेल लाइट की फिटिंग वगैरह, ये सब जैसा ओरिजिनली होना चाहिए था वैसा ही हुआ है। हाँ, आधा एक mm इधर उधर है, बट उतना चलता है क्योंकि गाड़ी की जो कंडीशन थी ऑब्वियसली 100% तो स्पिक एंड स्पैन पूरा हम नहीं बना सकते उसको जैसा ओरिजिनल थी, बट हमने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है। साथ ही साथ हमने इसको टाइप अपग्रेड भी किया है। बहुत सारे पार्ट्स का ऐसा है कि होंडा जो है डीलरशिप वो पार्ट्स बाहर सप्लाई नहीं करता है, तो कई पार्ट्स जो गाड़ी में नए लगे हैं छोटे मोटे, जैसे ये बिडिंग्स हो गई, वेदर स्ट्रिप हो गई, या डिक्की के अंदर का रबर हो गया, टेल लाइट्स हो गई, ये इंपोर्टेड पार्ट्स हैं और बाहर से खरीदे हुए पार्ट्स हैं। थोड़ा सा उनमें फिटिंग ऊपर नीचे हो जाती है कभी कभी, but otherwise they are very decent quality products. अगर हम बात करें दरवाज़ा खोलने का, बंद करने का, तो जिस तरीके से ओरिजिनली होना चाहिए दरवाजे का सेटिंग, उसी ढंग से यहाँ पर फिनिशिंग आया है, राइट। मेन चीज़ यही होती है गाड़ी को जब रेडी करें ना, तो एक्सीडेंटल गाड़ी को खासकर जो फिट एंड फिनिश गाड़ी में होना चाहिए वो इसी तरीके का होना चाहिए कि प्रॉपरली सारी चीज़ें अलाइन हो जाए। चारों तरफ जिस तरीके का अलाइनमेंट होना चाहिए उसी तरीके का फिट एंड फिनिश आया है। पेंट क्वालिटी तो आपको मालूम है कि हम लोग सबसे प्रीमियम प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, तो ऑब्वियसली गाड़ी की चमक और शाइन वैसे ही आया है जैसा आना चाहिए। गाड़ी को हमने कम्प्लीटली डिटेल भी कर दिया है और इंटीरियर क्लीनिंग कर दिया है। डैशबोर्ड पर थोड़े से स्क्रैचेस हैं जो हम आगे चल के डैशबोर्ड बदलने का सोच रहे हैं, और इंजन भी हम लोगों ने पूरा डिटेल कर दिया है।
तो कट करके वो ज्वाइन करना था।
ऊपर से उसका पीस अलग लिया, इसका पीस अंदर से सड़ा हुआ था। दरवाजा आया था वो नीचे से सड़ा था, आपका दरवाजा ऊपर से दबा हुआ था, नीचे का दरवाजा आपकी गाड़ी का लेके, ऊपर का दरवाजा इस गाड़ी का लेके, दोनों को वेल्ड किया।